देखो, तुम्हें अगर सवाल इस तरीके का आता है, formulate the problem as LPP, तो इसका मतलब वो तुमसे मांग क्या रहा है, बेसिकली ऑब्जेक्टिव फंक्शन है ना, जिसे कि या तो मिनिमाइज करना होगा या फिर मैक्सिमाइज करना होगा। इसके अलावा तुमसे कंस्ट्रेंट्स मांगे जा रहे होंगे सारे के सारे, इंक्लूडिंग नॉन नेगेटिविटी कंस्ट्रेंट्स। ठीक है, अच्छा, तो जैसा कि मैं तुम्हें पहले वीडियो में भी कह चुका हूँ, किसी भी एलपीपी की प्रॉब्लम को फॉर्मुलेट करने का मतलब होता है बस ये आइडेंटिफाई करना करेक्टली कि सवाल को सही तरीके से डिस्क्राइब करने के लिए कौन से वेरिएबल्स अज्यूम किए जाएँ। ध्यान रखना, ट्वेल्थ में जब तुम एग्जाम पेपर अपना लिखोगे तो तुम्हें दो वेरिएबल अज्यूम करने ही हैं एलपीपी के सवालों में। ध्यान रखना, दो वेरिएबल प्रॉब्लम आएगा तुम्हारे पास, तीन आ नहीं सकता, सिलेबस में नहीं है। एक पे वो सवाल बनाने लायक कुछ तुम्हें दे नहीं पाएँगे, ठीक है, कि उस पर नंबर दिए जा सके, है ना। अच्छा, दो वेरिएबल वाले सवाल आने हैं तुम्हारे पास, ये, ये तय है। तो इतने बड़े एडवांटेज के साथ तुम किसी भी सवाल को अटेम्प्ट करोगे, ध्यान रखना। ये चीज़ें मैं पहले वीडियो में भी ऑलरेडी कह चुका हूँ। अब देखो यहाँ पर बोल क्या रहा है, सबसे ज़रूरी बात, जैसे ये जो सवाल है इसमें सबसे पहले मैं तो आखिरी लाइनें पढ़ूंगा। बोल रहा है the company gets profits of rupees three fifty and four hundred by selling one unit of A and one unit of B respectively. How many units of chemicals A and B should be manufactured so that the company gets maximum profit. यहाँ क्या मुझे ऑलरेडी हिंट मिल चुकी है कि क्या मुझे वेरिएबल्स अज्यूम करने हैं? भाई वो बोल रहा है how many units of chemical A, देख रहे हो क्या, एंड बी, ठीक है। तो let X units of chemical A, है ना, लेट एक्स बराबर units of chemical A be sold और वाई बराबर units of chemical B be sold. ठीक है, अच्छा इसके बाद फिर सवाल में कुछ नहीं बचेगा। देखो क्या बोला क्या जा रहा है, आप सवाल शुरू से पढ़ना शुरू करते हैं। बोल रहा है कि एक कंपनी दो तरह के केमिकल प्रोड्यूस करती है। Each chemical requires two types of raw materials. अच्छा अच्छा ठीक है, पी और Q. The table shows number of units of P and Q required to manufacture one unit of A and one unit of B. अब अगर मैंने एक्स यूनिट्स ऑफ ए माना है, ठीक है भाई, एक यूनिट अगर मुझे ए मैन्युफैक्चर करना है तो उसके लिए मुझे कितना, कैसा टेबल है ये, अच्छा ठीक है, तो ए को अगर मुझे मैन्युफैक्चर करना है तो मुझे, ठीक है, इस टेबल को रीड कैसे करोगे तुम, यहाँ देखो फॉर मैन्युफैक्चरिंग फॉर ए तीन यूनिट लग रहा है तुमको, तो तीन यूनिट लगता है तुमको पी का, प्लस दो यूनिट लगता है तुमको क्यू का, ऐसा, ठीक है। और बी के लिए कैसा है मामला, सिमिलरली दो यूनिट लगता है तुमको ए का, सॉरी पी का, और पाँच यूनिट लग रहा है ऑफ क्यू, ठीक। अच्छा ये डेटा है। जो पी की टोटल अवेलेबिलिटी है वो है मेरे पास 120 यूनिट और क्यू की टोटल अवेलेबिलिटी है मेरे पास 160 यूनिट। तो ये तो यहीं ख़त्म हो गया। तुम यहाँ देखो एक्स यूनिट्स लिए ना मैंने केमिकल ए बनाने के लिए, ठीक है, तो एक्स यूनिट्स के लिए केमिकल ए के लिए भाई ऑब्वियस बात है थ्री एक्स लगेगा पी का और टू एक्स लगेगा क्यू का, क्या कहते हैं। और बी मैंने कितना लिया है, वाई यूनिट्स बनाने हैं, तो टू वाई यूनिट लगेगा पी का प्लस फाइव वाई यूनिट लगेगा क्यू का, क्या बोलते हैं। तो पी देखो टोटल कितना खर्चा हो रही है, पी जो है टोटल कितना खर्चा हो रहा है, ये देखो ये है टोटल कंजम्पशन पी का, दिख रहा है three x plus two Y, ठीक। तो टोटल कंजम्पशन, ठीक है, three x plus two Y हो रहा है। एक मिनट, सर्दी यार क्या करें, मन करता है नाक में हाथ डाल के एकदम सब बाहर निकाल दो, एक ही बार में खेल खत्म हो। चलो जी, तो P की टोटल कंजम्पशन तो अपने को पता चल गई। अभी जो Q है उसकी टोटल कंजम्पशन कितनी हो रही है, यहाँ देखो, ये पकड़ा मैंने Q, फिर देखो यहाँ पर पकड़ा मैंने Q, दिख गया two x plus five y, this is the total consumption of Q। ठीक, अच्छा कंस्ट्रेंट्स कैसे बना लेंगे अपन, फटाफट बोलो भाई। P total है मेरे पास 120 और Q है मेरे पास 160, तो जाहिर सी बात है जो टोटल यूनिट्स P और Q के कंज्यूम हो रहे हैं वो 120 और 160 से रिस्पेक्टिवली कम होने चाहिए। ठीक, ये हो गया पहला कंस्ट्रेंट। दूसरा कंस्ट्रेंट, जाहिर सी बात है X और Y दोनों के दोनों पॉजिटिव होने चाहिए। ठीक है, ये हो गया तीसरा और ये हो गया चौथा कंस्ट्रेंट। ठीक, तो जो मेरे पास प्रॉफिट है ये हो गया मेरे पास ऑब्जेक्टिव फंक्शन। देखो साढ़े तीन सौ, अ, मेरे को मिलता है एक यूनिट बेचकर ए का, तो एक्स यूनिट बेचकर इतना मिलेगा, और मेरे को प्रॉफिट मिलता है 400 वाई का बेचकर, है ना, मतलब बी को बेचकर, तो इतना हो जाएगा क्योंकि बी के वाई यूनिट्स बिक रहे हैं, तो ये मेरे पास टोटल प्रॉफिट फंक्शन बन जाता है। तो बेसिकली जैसे ही मैंने डिसाइड कर लिया कि एक्स यूनिट्स बेसिकली बिक रहे हैं ए के और वाई के बिक रहे हैं मेरे पास, सॉरी बी के बिक रहे हैं मेरे पास वाई यूनिट्स, वहीं पर ये पूरा का पूरा सवाल जो है हल हो जाता है, जैसा कि तुमने देख लिया होगा। ठीक है बात, कोई दिक्कत नहीं जाती, फिर मक्खन जाता है सब एकदम मक्खन। ठीक है, टेबल वेबल ज़रूरी नहीं कि तुमको बना के मिलेगी ये, क्योंकि पहला सवाल है तो इसीलिए लट्टू टाइप दिया हुआ है उसने। टेबल वगैरह मिलती नहीं है एक्चुअल में बना के इस तरह से प्यारी प्यारी, समझे? तो टेबल बनाने की ज़रूरत भी क्या है ना भाई। मैं तो हमेशा ही पाया हूँ, कुछ लोग रटते हैं कि दो कॉलम रहेंगे दो रोज़ रहेंगी, ऐसा कुछ कुछ लोग रटते हैं। एक मिनट, ठीक है, अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं। तो बेसिकली ये तुम्हारा एलपीपी हो गया, ठीक है क्या। We need to maximise X, ठीक है, ठीक है, सब्जेक्ट टू, ठीक है, this is our LPP, ठीक। Mathematical formulation of LPP is this. Maximise, क्या करना है मैक्सिमाइज, ये जो प्रॉफिट फंक्शन है इसको पूरा पूरा लिखना, समझ गए क्या। जो वन टू थ्री फोर जो तुम्हारे पास कंस्ट्रेंट्स हैं उसको पूरा पूरा लिखना, लिख कर बताना। फाइनल लाइन आंसर की इस तरह से दोगे तुम, ठीक है। मैंने बस ऐसे ही लिख कर छोड़ दिया है, वन टू थ्री फोर डाल के छोड़ दिया है। वापस से कौन कौन लिखेगा यार, पर तुमको लिखना पड़ेगा, ठीक है। तो इसके स्टेटमेंट्स वगैरह लिखने पड़ेंगे, जैसे कि भाई शुरुआत में तो तुम ऐसा लिख लेना, अरे ठीक है, एक मिनट रुकोगे।